धन्यवाद आदेरी अद्धिक्ष महदे आपने मुझे इस बिल पे बोलने का मौका दिया और इस मौके पे चौका कैसे होगा तो मुझे किसी और के बाद बोलने का मौका दिया तो जिन्नोंने इतनी मुबारक बाते दी तो उनको भी दो-चार मुबारके हम भी दे दे उस मु मुझे एक बात का इल्म हो रहा है, कि सम्झो, यह मुबारक बात हम सब को दे रहे हैं, यहाँ पर बैठे सचा है, जो सिल्दा रहते हैं, यहाँ बैठे हम सब हैं, मैं भी एक बेठी की माही हूँ, कल जाकि गलती से आपके परिवार में, एक हुशाल परिवार में उस बेटी को WhatsApp पे तलाग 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 बोल दिया आपकी बहु बेटी को तो आपको मुबारक बात देंगे या आपके लिए हम दुख बैदा करेंगे इसका मुबारक बात का अर्थ क्या होता है महिलाओं के सशक्ती करण के लिए जब हम बात करते हैं मुझे मेरी बच्पन की कहानी याद है मैं खुब मराठी माध्यम में पढ़ी हूँ अध्यक्ष मौदे तो अंग्रेजी हम में एक दस्वी बारवी साल के होने के बात सीखते हैं तब ही और शी का मतलब थोड़ा बहुत सीखते सीखते आगे पढ़ रहे थे मैंने एक बार अपने पिजाजी को आके पूछा कि बाबा ही और शी अभी छोटी दी कोई भी हम सवाल पूछ लेते हैं वो कहते ही पुरुष होता है और शी महिला होती है लेकिन ही और शी क्यों होता है कि कहते ही तो पुरुष होता है लेकिन ही के पहले एस लगाया है क्योंकि सुपीरियर टू ही तो महिला सी होती है ये मेरे पिजाजी ने सिखाया है और इसी विचारधारों को हम लेके चलते हैं और इसी बात में मुवारक बात में देना चाहते हूं मेरे प्रधान मंत्री जी को कि उसी superior to he को वो ताकत देना चाहते हैं आगे बढ़ाना चाहते हैं और इसके लिए यह बिल लाया है विवाप अधिदी के बारे में जब हम बात करते हैं इस सेक्रेड इंसिट्यूशन आप उसको बिजनिस कहते हैं क्या कहते हैं मुझे पता नहीं उसको क्या कहते हैं कॉंट्राइट लेकिन हमारे विवाप में एक पवित्र संस्कार माना जाता है और इस पवित्र संस्कार को वो कोई भी धर्म हो जात हो हर वक्ट एक पुरुश और महीला जब शादी करते हैं वो हिंडु हो, मुसल्मान हो, क्रिषिन हो इंसिक्ने से नहें ताम ऩृच्छी हो जब मैं शादी करना हूं उत्AJक बता सकता है ।स तरभन की परिभाश्च्छा आ अगे बढ़नीUST कि मेरी समाच की परिभाश्चा जी साथ पूंगी बढ़ने चाहें। और मैं ये कहना चाहतीं कि जब धर्म से मैं आ रही हूं, हमने भी बदलाव लाया, उस बदलाव पर विशय भी चले है, सती की प्रता हो, वो चाइल्ड मैरेज हो, वो कोई भी विशय हो, उसमें भी समाज की सुधारक, उस विचारों को, उस कानून को आगे बढ़ाने के सकती है, ये ताकत हमें हमारे समाज में कानून ने दी है, कानून यही कहता है कि समानता हर किसी को चाहिए, कानून यही कहता है, गांदी जी के तीन बंदर हम कहते हैं, कि बुरा सुनना नहीं चाहिए, बुरा बोलना नहीं चाहिए, और बुरा कहना भी नहीं चाहिए, लेक हनै वह मुभारक बाद दे रहें कि महीलाओं को ट्रिपल तलाग दे दिया तो चल जाएंगा कुछ नहीं होता उसके बारे में हम क्या कर सकते हैं मुझे दुख यह होता है कि यहां पर महीला सांसद हम सब बैठे हुए हैं हम प्लेन में कहा जाना चाते हैं और कहा नहीं जाना दो बारने बात करेंगे. हम Vince supreme court ने कहा है कि शुप्रीम लिलाकस बनाए. चेटीसी मेरी मेरी महला इससे बरेचले है. यह आप वार समाथ सुभार के बारे बात करें, मेरे भाइयों के खिलाब बात करें. लिकिन मेरे सदण में यही प्रश्च में करना है. कि अपने घर की बहु बेटी पे कोई SMS पे कहेगा कि तुमको हमने तलाग दे दिया उसको राष्टे पे ले आएगा तो उस राष्टे पे आने वाली लड़की के लिए ये गलत नहीं होगा कि हम सिर्फ चुप रहे ये हम चाहे कभी भी अपनी बहु बेटी पे कोई आप भी उठा के खड़ा रहता है तो हम कहते कि उनको छोड़ेंगे ने तो कि हम ये कानून नहीं बना सकते कि जो ये करेगा पहला दूसरा तीसरा जेल में जाएगा लेकिन शौसा पांचवा सोच के बोलेगा तलाक बोलू या नबालू इसलिए एक कानून बनाया गया है इस सदन में चर्चा क्यों हो रही है ये चर्चा इतने हो रही है इस बिल्की कि खाने में नमक नहीं है तलाक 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 तुम्हारे मुझे दार्ट ठीक नहीं लगते तलाक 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 यह कहानी है आप पढ़िए तुम्हारी मुझे शकल पसंद नहीं तलाग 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 मुझे पांच और अरतों की शकल पसंद है जैसे एक ही शादी एक बार जनमुझ का और रिष्टा नहीं होते से कहा जा रहा है यहां पे तो पांच अरतों की शकल मुझे पसंद है तो त तलाग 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 यह तलाग है या मजाख है महिलाओं की जिंदगी से हथ खेलना और उस प्रताड़ना पे हम सबने उसे मजाख करना यह तो मुझे लिपता ठीक है और इसी कानून को लेके हम आगे बढ़ना चाहते हैं हम यह तो बैठे हुए social reformat भी है जैसे हम कानून बनाते हैं कानून के रूप से social reform भी होना चाहते हैं हमारा काम यह नहीं कि कानून बनाते रहे हमारा काम है उससे आने वाली जनता को समाज को हम आगे बढ़ाए इसी सबंसे ही अपिक्छा करती हूँ मैं इतना ही माननी ये मंत्री जी को कहना भी चाहती हूँ कि मंत्री जी आप एक दो लोगों की बात न सुनते हुए जो आपको मुबारक बात दे रहे हैं उन दस लाख महिनाओं की बात सुनिये जिन्होंने आपको पेटिशन साइन करके दीखी को हर एक मेरी मुस्लिम बहन कह रही है कि मुझे नहीं चाहिए ट्रिबल तलाग मैं नहीं कर सकती है सब कुछ मुझे तुम राफ्टे भे ठेक नहीं सकते और यहाँ पर कानून पर कानून बताय जा रहे है इस कानून को तो समर्चन दीजिए हर वक्त प्रिवेंचन बेटर होता है कि और से यह कानून उस रूप से प्रिवेंचन है और इस प्रिवेंचन को हमने समर्चन देना चाहता है मैं इसमें थोड़े बहुत सजेशन भी करना चाहती हूं कि नहिलाओं के संबान और संबानता के लिए हम ये कानून ला रहे हैं मैं पूरुष चंसदों को यहाँ पे पूछना चाहते हूं हिंदू परिवारों में दहेट का मौका का दहेट अभी क्रिमिनल आफिस हो गया भेट कोई भी मांगे तो हम उसक TO गेट को लड़के को हम इसे पूरे परिवार को ब,-किसी मसलिम पिताval को यह लगे जाते है कि उसकी बेटी को बोला जाए कि तुमको हम भेट तो लेंगे लेकिन तुमके तुमके तुमारे साथ साथ शादी में रखेंगे तो इस रूप से यहाँ पे बैटे हैं सारे पिता ये सोचते नहीं, ये प्रताड़ना आपनी बेटी बहू के आप देखनी सकते हैं, ये विशह पॉलिटिक से ओपर है, ये एक एमोशनिल समाज के रिपॉर्म का विशह है, और इस विशह को देखना बहुत ज़रूरी है, मैं उसी महिलाओं के लिए हम आगे बढ़ना चाहते हैं, आधने प्रधानन्द्री मोदी जी ने जब करोड उजवला योजना से गैक सिलिंडर दिये, महिलाओं की सुरक्षा और सम्मान के लिए शोचाले दिया, तब ये सोच के दिया था, कि ये मेरी मुसलिम बहने, मेरी महिलाओं को कभी भी आप जाती और धर्म में बात नहीं सकते, महिलाओं का सम्मान धर्म और उसका परिवार होता है, और आप ट्रिपल तलाग देके उसको परिवार से दूर करोगे, तो आप सबसे बड़ा गुना और पाप कर रहे हो, मैं अंतुपर इतना ही कहना चाहती ऐसी बहुत सारी कहानिया है, पढ़ी निकी लड़की, पती ने छोड़ दिया, और ठिपल तलाग दे दिया, मैं यही चाना जाती हूं कि सुप्रीम कोट ने हमें जो अफसर दिया है, यह सोभागे हमारा कि इस अफसर को हम आगे ले जा रहे हैं, जिस प्रकार से प्रधान म एक खौपता सफर में उनसे कहीं कोई बात न चुप जाए ऐसी, जो साथ छोड़ दे हमसफर मेरा, कहकर तलाग बिद्दत के वो तीम बोल, तू क्या देगा तलाग के कायर, आज इंसाफ हुआ खुदा की इबादत पर, यह बिल आ जाए, उसके वो महिला कह रही है, कि तू क्या देगा तलाग के कायर, आज इंसाफ हुआ खुदा की इबादत पर, सभियों की खाक में से एक चिराग सुलगाया है, आज पहली बार मुझे मुझे से मिलवाया है, ऐसी हो मुस्लिम महन बोल रही है, चाहबानों की तकलीव की खाक से, शायरा बानों ने एक चिराग हर एक मुस्लिम महिला के साथ खड़े रहे के, आज रेनिये प्रधान मंत्री ने उसको उसे मिलवाया है, और मैं आज रेनिये मंत्री जी रवीशन सब्रसाद जी को धनिवाद देना चाहती हूं, कि ये बिल, ये बिल सिर्व महिला सशक्ती करण का नहीं है, पूरे कार भारा नहीं है, तो हम करके दिखाते हैं, ये करके हम बिल को आगे बढ़ाएं, और उसका मैं समर्चन देना चाहती हूं, बहुत-बहुत धन्यवान चाहती हूं